हाई दस्तों अगर आप लोग भी मलेशिया आना चाहते हैं तो यह आप लोगों को बात सुनके बहुत ही हैरानी होगी लेकिन यह जो बात मैं बताने जा रहा हूं यह बहुत ही आप लोगों का काम देने वाला है आप लोगों को बता दूँ अगर मलेशिया आते हैं कोई भी बीजा लेकर कोई भी यहां पर मलेशिया में आते हैं कासकर के प्लान डेशन वर्क में हो या कोई भी वर्क में आप आना चाहते हैं वर्क बीजा को लेकर तो मिलेशिया आने से पहले आपको एक डाउनलेड करना और उसके बारे में जानना भी बहुत ही आवसक होगा क्योंकि देखिए मलेशिया आने से पहले अगर आप ये एप के बारे में नहीं जानते हैं और अगर आप जाते हैं डिरेट एजेंट के पास और जिस दिन आप मलेशिया आते हैं उस मलेशिया जिस दिन आपका टिकट रहते हैं मलेशिया के दिन उस दिन आप एजेंट के पास जाते है और एजेंट इस एप का जो है आपको डाउनलोड करके देंगे और जो COVID vaccination लगवाये थे सब कोई उसी का जो है दोनों डोज का जो है इसमें आपको form film करना होगा इस application में और application में आपको बता दूँ कि इस application में जो है आपको यहां पर जिस जगह में आप आते हैं उस जगह का आपको पूरा location उसमें यह करना पड़ेगा और जिस जगह में जाते हैं उसका पूरा यह करना पड़ेगा आपको जो form में दिया जाएगा उसमें आपको भरना पड़ेगा अगर यह आप अगर डाउनलोड नहीं करते हैं तो आपको अगर एजेंट के द्वारा आते हैं हो सकता है तो इस खर्चे से आप लोग बचने से पहले आप लोगों को मैं एक एप का नाम बताना चाहता हूं नहीं तो अगर आप लोग यह आपको डाउनलोड नहीं करते हैं और एगर एजेंट भी नहीं बताते हैं हाला कि हर एजेंट बताते हैं कि उसको फायदा होता है इसमें कुछ भी नहीं आपका एक पैसा खर्चा होता है सिरिफ आपको यह फॉर्म फिलप करना होता है कि सेकंडोज आप लगवा यह सभी वर्करों के लिए जो भी मलीषियाना चाहते हैं यह लोग बहुत ही ज़्यादा साबधन हो जाए और इस एप को डाउनलोड कर लिए तो मैं आप लोगों को बता दूं कि इस एप का नाम इस एप का नाम है My Sajatra तो My Sajatra आप जो है Google में आसानी से पास सकते हैं Google Play में, Play Store में और इसे आप डाउनलोड करके Form Flip कर सकते हैं लेकिन इसके लिए भी एजेंट जो है आपका पास पैसा तो खाते ही हैं अल्रेडी बहुत ही सारे आपके पैस पैसे लेते हैं लेकिन आपसे इसका भी जादा डिमांड करते हैं हलाकि इसका कोई भी बात होता नहीं है लेकिन सब कुछ आपको मिला के देते हैं लेकिन बहुत सारे एजेंट जो है इसका भी धंदली करते हैं तो आप लोगों को मैं हर अगे का जो भी process रहते हैं, हर चीज आने का मैं आप लोगों को details से बताता हूं, तो इस application में आप लोग form fill up कर सकते हैं अच्छी तरह और इसमें डालके आप लोग अराम से आ सकते हैं. अगर आप सोच रहे हैं कि इस एप को डाउनलोड नहीं करेंगे और चले जाएंगे तो ऐसा बिलकुल नहीं है आपको एजेंड जो है आपको आने से पहले ही डाउनलोड करके देंगे और आपसे फिर पैसा मांगेंगे तो इससे पहले आप लोग साबधन हो जाएं क्यूंकि देखिए अगर आप यह डाउनलोड नहीं करते हैं और यह फर्म फिलप भर के नहीं आते हैं तो आपको एरपोर्ट में चेक करेंगे इंडिया एरपोर्ट में भी चेक किया जाएगा और जो मेलिसिया में भी चेक किया जाएगा अगर यह चेक करते हैं अगर आपके पास नही को क्या-क्या benefit होता एक तो आप लोगों को बहुत चाहरी जानकारी मिलजाते हैं और उसके बाद आप जो है आजेंट को पैसा देने से भी बढ़ जाते हैं तो आप लोगों को पहले ही एस जानकारी आप लोगों को हो आपप को मुझे डाउंटलॉड करना लोग आने जाने के लिए इसका प्रूब चाहिए था कि इस वर्कर को जो मैं लेकर आ रहा हूं इंडिया तो यह क्या इसको वैक्सिनेशन हो चुके हैं या नहीं हो यह तो आप लोगों को बता दूए वैक्सिनेशन जिसका जिसका है इसको ही आने जो देखिया आप जब भी म नहीं लगवाए थे अभी भी मिल रहा है बहुत सारे एप से जो सारे वेबसाइड जो जो लोग भी यह कर रहे हैं हाला कि आप तीका लगवाई यह या नहीं लगवाई यह वह आपका मर्जी 50-60 रुपया में भी मिल जाता है जो जो लोग भी लगवाए हैं आब ही क्योंकि देखे करूना वैक्सिनेशन को लेके बहुत ही ज्यादा यह है कि बहुत ही ज्यादा जो है इस्टिक का बीमारी होगा और ब्रेंड इस्टोक का बहुत सारे इसे जो है पाते बताये गए हैं लेकिन देखे आप लोग अगर नहीं लगवाना चाहते हैं तो इसका सट्टे प में चेक करेंगे और फिर आप आ सकते हैं तो यह हैं आसानी तरीका आने का मलीशिया में और जो है इससे आप लोगों का पैसा भसते हैं दोस्तों तो आप लोगों का जो अच्छा लगे आप लोग करें आप लोगों को मेरा मतलब मकसद रहते हैं कि आप लोगों को एक अच या तो हम लोग आने के वाद ये जब भीजा लेने के लिए इसके पास एजेंट के पास तो वहाँ पर क्या हुआ कि एजेंट बोलते हैं कि इस app को download करना पड़ेगा अपने मोबाइल में download कर लो जिसका smartphone है और मुझे इसमें कुछ काम करना है आप लोगों को इसके लिए'M1,000 रुपया देना पड़ेगा हाला कि से यारपोर्ट वहाँपर चेक पर करें तो अंग वह गया और में पहली यार मलिसीय आया और हाला कि देखिए मैं पहली वार ही विदेश कंट्री आया हूं ना कहीं गया हूं और नहीं मुझे किसी देश के बारे में इतना जानकरी था तो जब हम लोग आये तो फिर वहां बीजा लेने के जैसे ही बीजा लेने के लिए एजेंट के पास तो एजेंट बोलता है कि सो करना है तो यही काम रहता है दोस्तो लेकिन इसके लिए भी हजार रुपया अला कि एजेंट तो पैसा ठगता ही ठगता है और एक एप के लिए भी जो है आप ऐतना पैसा लेते हैं 미रे युट्यव चैनल को और बैल आकन को प्रेस कर दिए चलिए मिलते है नेक्ट जय वारेट